पार्ट जो आते हैं जो सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं वो है ct pt, ठीक है। यहाँ पे ct क्या होता है, ct is basically the current transformer. ct की जब भी हम बात कर रहे हैं तो देखो जब भी हम बात करते हैं ना नॉर्मली, तो एक तो होता है पावर ट्रांसफार्मर जिससे हम वोल्टेज को स्टेप अप स्टेप डाउन कर रहे होते हैं अपने सिस्टम के अंदर सब स्टेशन में। उसके अलावा हमें क्या होता है, मेजरमेंट करना होता है, ठीक है। हमें मेजर करना होता है कि इस समय कितना करंट चल रहा है, कितना वोल्टेज चल रहा है अपने कंट्रोल रूम में एसी में बैठ के। साथ ही साथ हमें क्या होना, रिले चल रही होती है, रिले। तो रिलेज क्या होती है, रिले जो होती है यही आपका मास्टरमाइंड होता है जो कि सर्किट ब्रेकर को कहता है कि अच्छा अब बंद हो जा, ट्रिप हो जा कि नॉन ट्रिप या ऑटो रिक्लोज, ये सब चीज़ें हम लोग क्या करते हैं, रिले हमारा काम करती है। तो रिले को भी हमें मेजरमेंट सिग्नल भेजने पड़ते हैं कि भैया इतना वोल्टेज है, इतना करंट है, क्योंकि रिले भी तो चलेगी। अब सबसे बड़ी बात है, अगर वोल्ट मीटर की बात करें, रिले की बात करें या फिर एम मीटर की बात करें, तो ये सब यार ना बड़े सेंसिटिव प्रोटेक्शन इक्विपमेंट्स होते हैं। और ट्रांसमिशन लाइन में वोल्टेज चल रहा होता है thirty three K V, sixty six K V, समझ में आ रहा है। करंट चल रहा होता है सौ एम्पेयर, दो सौ एम्पेयर, एक मतलब तीन सौ एम्पेयर, ऐसे करके बहुत ही हाई करंट और आ, बहुत ही हाई वोल्टेज चल रहा होता है, ठीक है। तो अब ऐसे में हम कोई भी अपना एम मीटर या वोल्ट मीटर डायरेक्टली लगा ही नहीं सकते, क्योंकि डायरेक्ट लगाओगे तो वो जल जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करना पड़ता है, हम लोग करंट को और वोल्टेज को स्टेप डाउन करके लाते हैं। और रेंज कितनी लाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल थर्टी थ्री के वी है, तो मेजरमेंट करने के लिए इस वोल्टेज को हम लोग स्टेप डाउन करते हैं एक सौ दस वोल्ट तक, ताकि हम इजीली अपना वोल्ट मीटर इससे कनेक्ट कर सकें। ऐसी करंट एक हज़ार एम्पेयर चल रही करंट, तो उसको हम क्या करेंगे, उसको हम कन्वर्ट करके लाएंगे पाँच एम्पेयर के करंट में, ताकि हम उसको ईजिली मेजर कर सकें। तो ये जो काम होता है ना पाँच एम्पेयर में लाना और एक सौ दस, ये सब काम करा जाता है with the help of CT. CT क्या करती है, करंट को स्टेप डाउन करेगी, और PT क्या करती है, वोल्टेज को स्टेप डाउन करेगी। समझ में आ रहा है? तो इसको जरा समझ लेते हैं। तो करंट ट्रांसफार्मर क्या होता है, CT is a current transformer is a type of instrument transformer. तो ऐसे ट्रांसफार्मर जो मेजरमेंट में मदद करते हैं उनको हम लोग इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर कहते हैं, ठीक है। तो एक होते हैं पावर ट्रांसफार्मर जिनका काम होता है पावर लेवल को मेंटेन रखना, स्टेप अप स्टेप डाउन करके पावर को हाई वोल्टेज और हाई करंट के तरह वो एक्ट करते हैं। लेकिन एक होते हैं इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर जिनका मेन पर्पस होता है कि मेजरमेंट के प्रोसेस को कंप्लीट करवाना। तो इनका सोनली जो पर्पस है वो है मेजरमेंट, तो इसलिए इनको नाम दिया गया इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर्स, ठीक है। तो ये क्या करता है करंट ट्रांसफार्मर, ये स्टेप डाउन करता है हाई करंट रेटिंग को, ठीक है, प्राइमरी साइड। अब ये हो गई इसकी प्राइमरी साइड, यहाँ पे बहुत ही हाई करंट फ्लो कर रहा होता है। देन ये क्या करता है, ये स्टेप डाउन करेगा, एक हज़ार एम्पेयर करंट फ्लो कर रही होगी, तो ये स्टेप डाउन करेगा कितना, पाँच एम्पेयर तक, इतना ज़्यादा स्टेप डाउन कर देगा। और इसके हम लोग क्या करते हैं, प्रोटेक्शन एंड मेजरमेंट पर्पस के लिए इस्तेमाल करते हैं। So this is the primary role of CT. Clear हो गया होगा यहाँ पे। CT के ऊपर तीन चार पार्ट अभी आगे तैयार मैं कर रहा हूँ, पूरी एक आ, कह सकते हो तीन चार लेक्चर तैयार हो रहे हैं। CT को कैसे काम करता है, कितने तरीके के होते हैं, रेटिंग कैसे होती है, रीडिंग कैसे करनी है, बहुत कुछ आपको अभी सीखने को मिलेगा इस सीरीज में। अभी तक तो बस मैं बेसिक बेसिक लेके चल रहा हूँ, अभी हम लोग बिल्कुल अंदर गोता लगाने वाले हैं टॉपिक्स के, ठीक है। तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक। तो दिस इज योर CT ना। इसी तरीके से पोटेंशियल ट्रांसफार्मर वही है कि PT क्या होता है, Is a type of instrument transformer है जो क्या करेगा, स्टेप डाउन करेगा, step down the high rating primary voltage for metering purpose. तो ये क्या करेगा, फॉर एग्जांपल 33 केवी चल रहा है, इसे कन्वर्ट कर देगा 110 वोल्ट में, इतना ज़्यादा स्टेप डाउन करता है। तो ये मेन फंक्शन होता है पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का। क्लियर हो गया यहाँ पे। नाउ यहाँ पे देख सकते हो ये दोनों बने हुए हैं potential, this is your potential transformer, ये हो गया सीटी। अच्छा, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जो वाई वाई में पूछा जाता है और कि भाई सर दोनों तो एक जैसे दिख रहे हैं, देखो अगर देखोगे तो ये भी ऐसे दिख रहा है और ये भी लगभग ऐसे ही दिख रहा है, तो अगर देख के कैसे पहचान सकते हैं हम लोग कि सीटी कौन सा और PT कौन सा, ठीक है। मैंने देखा इसका बहुत ही रेयर लोगों ने आंसर इसका दिया हुआ है। तो देखो एक बार ध्यान से समझ लो, सीटी जो होता है, सीटी आपका ये क्या करेगा, ये आपका लगेगा सीरीज में, ठीक है। अब सीरीज में लगेगा, ठीक, क्लियर हो रहा है यहाँ पे, इसको भी भूल जाओ। सीरीज का मतलब क्या हुआ कि भाई इस बात को ध्यान रखो, कुछ भी आपको ध्यान नहीं रखना है। सीटी कैसे पहचानोगे, इसके अंदर एक टर्मिनल एंटर कर रहा होगा और दूसरा आउटपुट टर्मिनल वही टर्मिनल जो होगा मतलब वो बाहर भी निकल रहा होगा, मतलब जस्ट ये लाइन आई और ऐसे करके निकल गई। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो एंट्री टर्मिनल है, एंट्री पॉइंट है और एग्जिट पॉइंट है एक ही लेवल पे, इस तरीके से कंटिन्यूस फ्लो में निकल रहा होगा। जैसे देखो यहाँ पे एंट्री हुई और ये एग्जिट हो गया, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो एंट्री हो रही है और एग्जिट हो रहा है सेम लेवल पे तुम्हें देखने को मिल रहा होगा एक ही जगह। समझ में आ रही बात ये, क्लियर हो गया यहाँ पे। So this is your CT. लेकिन अगर PT की बात करें तो PT में क्या होगा, एंट्री टर्मिनल तो दिख रहा होगा पर एग्जिट टर्मिनल नहीं दिख रहा होगा। समझ में आ रही बात ये, एंट्री टर्मिनल यहाँ से है और आपका कोई भी ये वायर जो है यहाँ पे डेड एंड हो गया है। क्लियर हो गया यहाँ पे, समझ में आ रही बात ये। तो इसका जो दूसरा पार्ट है, जो दूसरा सिरा है, वो कहाँ से निकल रहा है, वो यहाँ से ग्राउंड में जा रहा होगा। ठीक है, क्लियर हो गया। देखो यहाँ से भी देख सकते हो कि एंट्री तो हुई यहाँ से, ठीक है, और उसके बाद क्या हुआ, वो ग्राउंड में चला गया। क्लियर हो गया बात यहाँ पे। ये देख रहे हो, ये एंट्री हो गई, this is your entry point. बल्कि इसको थोड़ा साफ कर देते हैं, यहाँ से देखो ये है ना PT, तो ये हो गया, एंट्री तो हो रही है और पर ये क्या हो रहा है, ग्राउंड में चला जा रहा है। समझ में आ रही बात ये। जबकि देखो यहाँ पे एंट्री हो रही है और ये कंटिन्यूसली बाहर भी निकल रहा है। तो ये क्या है, this will show the series connection. ये क्या है, सीरीज में कनेक्टेड है और ये क्या है, शंट में कनेक्टेड है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ से क्या हो रहा है, देखो ये जा रहा था बस बार, तो बस बार से हमने क्या करा, एक वायर लिया और यहाँ पे PT में भेज दिया और इसको ग्राउंड कर दिया यहाँ से। समझ में आ रहा है। So this is the PT potential transformer. लेकिन अगर CT को ध्यान से देखो, देखो यही तो है, ये है तुम्हारी बस बार, यहाँ से हमने एक टर्मिनल लिया और ग्राउंड कर दिया वाया वाइंडिंग्स के होते हुए। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे PT से पार करवाते हुए। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं CT की, तो देखो जो हमने बस बार थी उसी को, उसी में CT लगा दिया। तो देखो ये बस बार जा रही थी, इसी के अंदर हमने CT को इंस्टॉल्ड कर दिया है। समझ में आ रही बात ये। तो CT क्या होता है, सीरीज में लगा होता है उसी बस बार के, और हमने उसको इस तरीके से प्लेस कर दिया। ये है तुम्हारी टर्न्स होंगे इसके अंदर। समझ में आ रही बात है। तो that is the difference. तो देख के कैसे पहचानना है, अगर किसी ct pt जो भी तुम्हें दिख रहा है, अगर किसी इस तरीके के अपरेटस में से दो तार, एक तार घुस रहा है और वही तार आगे जाके निकल जा रहा है तो वो CT होगा। अगर किसी इस तरीके का तुम अगर सिस्टम एक वो अरेंजमेंट देखते हो, उसमें क्या है कि तार घुस रहा है पर उसी लेवल से आगे नहीं निकल रहा है, बल्कि नीचे उसे ग्राउंड कर दिया गया है। तो ऐसा सिस्टम जब भी देखते हो कि डेड एंड है, समझ में आ रही बात ही, एक हमने सिरा लेके डाला लेकिन जो दूसरा सिरा था वो निकाला नहीं, बल्कि नीचे लास्ट में जाके ग्राउंड कर दिया। तो ये सब जब भी देखोगे तो it is your PT. Clear हो गया। तो ये I hope इतना सफिशिएंट होगा। बाई कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। नाउ दूसरी बात कर लेते हैं, एक होता है, अच्छा CT हो गया, PT हो गया। नाउ एक।